आधाव नार्जीन में रुकसार फातिमा E7 News में आपका खेर मगदम है चलिए नज़र डालते हैं आज की खास कबरों क्यों के दर के साबिफ कॉंसलर नभी खुरेशी के आफिस में COVID vaccination प्रोग्राम रखा गया जिसमें कई मजभ़ब के लोगों ने vaccination करवाया इस मौखे पर तालुक राजर पार्टिल ने बताया कि जिसने भी COVID vaccine नहीं लिया है आने वाले दिनों में उसको जुर्माना भरना पड़ेगा जिस तरह से पोलिस वाले खानून का उलंगन करने पर जुर्माना आयद करते हैं उसी तरह से COVID vaccine ना लेने वाले अफ़राद पर जुर्माना आयद किया जाएगा सभी अवाम से अपील की है कि जल से जल COVID vaccine लगाएं बिदर के Bombagundeshwar Circle के आतरा बड़े बड़े गड़े पड़े हैं जिसकी लेंट देवर फीट है रहागिरों को काफी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है जहां हर रोज हजारों की तेदाज में गाड़ें गुजरती हैं जिसकी वज़े से हादिसात का भी खत्रा हो सकता है बिदर के जमेदारों को चाहिए कि इसे जगाओं पर तबज्जा दें और अवाम को होने वाले खत्रों से बचाएं बेंगलोर में खौफनाख सड़क हादिसा तमिलाडू के रुकुन असंबली के खानदान के साथ अफराद हलाग करनाटर के दारल हकुमत बेंगलोर में पेशाया खौफनाख सड़क हादिसे में रुकुन असंबली वाई परकाश कुमा के खानदान के साथ अफराद हलाक हो गए। रुकुन असंबली वाई परकाश को गए। तिलंगाना में स्कुल खोलने के फैसले पर अदालत ने रुक लगा दी है। अदालत ने एक हफ़ते तक के लिए स्कुल खोलने के फैसले पर हुकुम अलतवा जारी किया है। वज़ा रहे कि तिलंगाना हकुमत ने 1 सितंबर से स्कुल खोलने का फैसला किया था। जिस पर हाई कोड में एक दोखास परा समात हुई और अदालत ने स्कुल खोलने के फैसले पर एक हफ़ते तक रोक लगा दी है। कामरेडी में एक मुस्लिम खातून का गला काट कर नामालम अफराद फरार। तिलंगाना के कामरेडी टाउन में आज सुबह मकान के सामने जाडू देने वाली खातून का नामालम अफरार ने गला काट कर फरार हो गए। ये दिल दहलाने वाला वाख़ा कामरेडी टाउन के बरकत पुरा अलाखे में पेश आया खातून को तश्वीशनाक हालत में सरकारी अस्पताल मुंत्खिल किया गया खातून की शनाखत निशात फिर्दोस की हैस्ट से हुई है बताया गया के दो अफ़रार मोटर बाइक पर आकर खातून का गला काटकर फरार हो गए हमले की वज़ा मालूम ना हो सकी पूलिस इस वाख़े पर तहिकरात कर रही है उतर परदेश में पुरसरार बुखार का खहर फिर्जाबार में 33 बच्चों साथ बालिगों की मौत उतर परदेश में पुरसरार बुखार ने लोगों में खौफ औ हरास पैदा कर दिया है देंको जैसे बुखार की जड़ में आकर फिरुजाबाद में 33 बच्चों और साथ बालगों की मौत हो चुकी है उत्रपदेश के वजिराला योगी अधित्यानाद ने पीर के रोज मतासरा कुम्बों से मुलाखात करके इन्हें हर मुमकिन मदद की यकिन दहानी कराई है मत्रा के साथ शहरों में शराब और गोष्ट की बिकरी पर लगी पाबंदी उत्रपदेश के वजिराला योगी अधित्यानाद ने मत्रा में एक मजभी तकरीब का खिताब करते हुए कल ऐलान किया के मत्रा के साथ शहर लिंदावन, गवर्दन, नंदगाउं, बरसाना, महावन, गोकुल और बल्दियों में शराब और गोष्ट की बिकरी पर पाबंदी लगी उन्होंने साथ में ये भी कहा कि इन कामों से जुड़े लोगों को जल्द कोई मुदबादिल दिया जाएगा नागोर में खौफनाक सरखादिसा, ट्रक और जीप के तसादू में 12 अफराध हलाग राजिस्तान के नागोर में खौफनाक सरखादिसा पेश आया, इस हादसे में मध्या परदिश के 12 लोगों की मौत हो चुकी है, जबके 6 लोगों की हालत तश्वीशनाख है तमाम मध्या परदिश के उज्जेंज लेके सजन खेड़ा और दौरत पुरा गाउं के रहने वाले बताये जाते हैं मनने वालों में 8 खवातिन और 4 मर्द हैं आज की खास खबरों में इतना ही, मुलक भर की तमाम ताज़ातर इन खबरों के लिए देखते रहें E7 News